किरण पहुंचेगा Savi के कॉलेज, यहाँ Ishaan और पूरे परिवार के सामने Savi को बताएगा Characterless.
सब्सक्राइब करें India Forums Hindi को और घंटी के निशान को दबाएं ताज़ा खबरों के लिए।
सीरियल Ghum Hai Kisikey Pyaar Meiin के आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि Savi उठाएगी किरण पर हाथ, उसे देगी उसकी बदतमीजी का जवाब एक जोर के थप्पड़ से। यहाँ पर किरण थप्पड़ तो खा लेता है, लेकिन कसम खाता है कि वो Savi से अपने इस थप्पड़ का बदला लेकर रहेगा। आप देखेंगे Savi यहाँ हरिणी और सब लोग वापस आते हैं। Savi यहाँ हरिणी को कुछ नहीं बताती कि कैसे किरण ने उसके साथ बदतमीजी करने की कोशिश की। Savi यहाँ अपना बैग पैक करती है सुबह सुबह और अपने सामान भी पैक करती है। हरिणी को समझ में नहीं आता कि आखिर Savi इतनी जल्दी तैयार होकर वो भी अपना सारा सामान लेकर कहाँ जा रही है। Savi यहाँ हरिणी से कुछ नहीं बताती, बस इतना कहती है कि वो कॉलेज जा रही है, उसे हॉस्टल मिल गया है और इतना ही कह के यहाँ से निकल जाती है। किरण यहाँ पे हरिणी से पूछता है Savi इतनी जल्दी कहाँ चली गई, तो ऐसे में हरिणी बताती है कि वो कॉलेज गई है, उसे हॉस्टल मिल गया है और वो यहाँ नहीं लौट के आएगी। तो किरण तुरंत Savi के पहुंचने से पहले पहुंच जाता है पूरे भोसले परिवार के पास, यानी यहाँ कॉलेज में Ishaan और कई लोग रहते हैं। यहाँ वो Savi के बारे में बहुत सारी गलत बातें बताता है कि वो लेट नाइट तक आती थी, देर देर तक रात बाहर रहती थी और यहाँ तक कहता है किरण कि उसने किरण का फ़ायदा उठाने की कोशिश की, उसके साथ बदतमीज़ी करने की कोशिश की। यहाँ पहले तो Ishaan किरण की बात नहीं मानता, लेकिन ये बात सुनकर Ishaan को Savi पर बहुत गुस्सा आता है और यही आगे का प्रोमो आप देख रहे हैं कि Ishaan Savi के रूम में घुसकर उसे यहाँ से निकालने की बात करता है, क्योंकि उसे इस तरह के कैरेक्टर की लड़की अपने कॉलेज में नहीं चाहिए।